उन्तिया वैद और सर्व सुविधा युक्त कॉलोनीम केसर प्राइड में प्लोट लेने के लिए देगे नंबर पर अभी संपर करें अथवा विजिट भी कर सकते हैं कंट्रोलोम से बन ग्राउन टिट गाउं में पहुंचा था वहां पहुंचने के बाद ये जानकारी प्राप्त हुई है कि गाउं में ही एक नावालिक आदिवासी समाज की लड़की है जिसके साथ वहां के एक नदीम और गोलू नाम के इवक ने छेड़ खानी की ऐसा उसके बताया गया उसकी रिपोर्ट कल उन्होंने थाने में नहीं कराई थी आज उसी रिपोर्ट कराने की बात को लेके गाउं से आने के लिए बोल लहते हैं वहीं पर दोनों पक्षों में विवाद हुआ और उस विवाद में वहां पे एक पक्ष ने मारपीट करी जिसमें पांच-छे लोग घैल हुए और जो घैल हुए उनमें से एक ब्रक्ति की कोसर में चोट आई थी और टांके आई थे जिस पर से उनके विरुद्ध गंभीर धाराओं में और बल्वय का प्रक्रण थाना मोगट में कायम किया जा रहा है इस प्रक्रण में चे जो आरोपी घटना में सामिल थे उनको पुलिस ने हिरासत में ले लिया है अभी तक कुल दस आरोपी थे उसमें से चे को दूसरे पक्ष के लोगों के साथ भी मारपीट हुई थी उस मारपीट में बल्वा और अन्य धाराओं में प्रक्रण पंजिबत करके उनकी भी गिरपतारी की जा रही है जिस लड़की के साथ घटना करना हुई थी उसकी रिपोर्ट पर आरोपी नादीम और गोलू के विरुद छेडखानी पाकस्तो एक्ट और स्टी स्टी एक्ट के तैद प्रक्रण पंजिबत किया गया है साथी आज की गटना में भी गोलू आरोपी है और उसकर अन्य गंभीर अपरादों में भाराओं में प्रक्रण पंजिबत किया गया है मौके पे तत्काल पुलिस पहुंची पुलिस ने वहाँ पे जाके इस्तित को सामान ने किया और वहाँ लगातार पुलिस की पेट्रोलिंग भी जारी है किसी तरह का कोई अभी गाउं में तनाव नहीं है सामान इस्तित फिर भी एतियतन पुलिस को ये कबल वहाँ पर तेहनात कर दिया गया है अन्य आरोपियों की गिरफतारी के लिए हम लोग लगातार अभी प्रयास करेंगे और सिग्र अन्य आरोपियों को गिरफतार करेंगे साथी जिन आरोपियों ने आज वहाँ पे जगड़े किये हैं उनके विरुद्ध सक्त अपरादों में सक्त कारवाई करेंगे साथी अन्य प्रजबंधात्मक्त हराओं में भी हम लोग कठोर कारवाई उनके बिरुद्ध करेंगे और अगर कोई ऐसा आरूपी पाया गया जिसने गई इस तरह के बार-बार घट्टाओं में सामिल हो रहा है देगे नमबर पर अभी संपर करें अथवा विजिट भी कर सकते हैं